दोस्तों, क्या आपके घर में छोटे बच्चे हैं? क्या आप प्लांट लवर हैं? क्या आप एनिमल लवर हैं? क्या आप नेचर लवर हैं? क्या आप एक क्यूरियस पर्सन हैं? तो यकीन मानिए, ये चैनल आप ही के लिए है। स्वागत है दोस्तों आप सबका अपने यूट्यूब चैनल tiny CHAMPS में। दोस्तों, अपने चैनल की शुरुआत करते हैं हम छोटे बच्चों के साथ। हम यहाँ पर बहुत कुछ लर्निंग सीखने भी वाले हैं और सिखाने भी वाले हैं। दोस्तों, छोटे बच्चे उस चिकनी मिट्टी की तरह होते हैं जिनको जिस भी आकार में ढाला जाए वो ढल जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं उनको पढ़ना और लिखना सिखाने के साथ। दोस्तों, कई बार हम लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं कि छोटे बच्चों को पढ़ने की शुरुआत कैसे कराएँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगी कि छोटे बच्चों को कभी भी ज़बरदस्ती या खींच तान के पढ़ाने की शुरुआत ना कराएँ। हमेशा उनको खेल खेल में पढ़ाने की कोशिश करें। दोस्तों, सबसे पहले पढ़ाई की शुरुआत कराने के लिए आपको पढ़ने का एटमॉस्फेयर तैयार करना चाहिए। बच्चों के लिए कुछ कलरिंग बुक्स, कुछ picture books, crayons, pencil colours या फिर पेंसिल वगैरह लाकर ऐसी जगह पर आप रख दीजिए जहाँ पे बच्चे उनको अप्रोच कर सकें, यानी कि जो वो बच्चों को आराम से नज़र आए और बच्चे चाहें जब उनका मन करे वो उन्हें उठा सकें, देख सकें, खोल सकें। जब वो बच्चे बार बार धीरे धीरे पिक्चर बुक्स, कलर बुक्स या क्रेयॉन्स वगैरह को देखेंगे तो उसके प्रति उनकी रुचि जागेगी, उनका इंटरेस्ट बढ़ेगा और वो उसको अपने हाथ में लेना चाहेंगे। दोस्तों, जब आपका बच्चा उन कलर्स को या पेंसिल्स को अपने हाथ में पकड़ना शुरू कर दे तो आपका काम शुरू हो जाता है। आपको इस बात पे ध्यान देना है कि आपके बच्चे ने पेंसिल या क्रेयॉन को होल्ड किस तरह से किया है, यानी आपको उसको ठीक तरह से होल्ड करना सिखाना है। हो सकता है आपका बच्चा एक ही बार में सीख जाए या आपको इसके लिए दो या तीन या चार बार भी कोशिश करनी पड़ सकती है। जब आपका बच्चा इन सब चीज़ों को होल्ड करना सीख जाएगा, सही तरीके से पकड़ना सीख जाएगा, तो अब उसको ज़रूरत होगी एक कॉपी या किसी कलरिंग बुक की। हो सकता है आपका बच्चा शुरुआत में कुछ कॉपी किताबें ख़राब भी कर दे, तो इसलिए इसके लिए आप थोड़े से भी परेशान ना हो, क्योंकि ये नेचुरल ही है, ऐसा सभी बच्चे करते हैं। दोस्तों, जब आपका बच्चा पेंसिल को ठीक से पकड़ना सीख जाए तो अब आपको उसके साथ थोड़ी सी मेहनत करनी है। अब आपको थोड़ा टाइम देना है और उसके साथ बैठना है और खेल ही खेल में उसको कुछ काम कराने की कोशिश करनी है। जैसे कि आप भी उसके साथ पेंसिल पकड़ें और उसको बोलें कि चलो हम दोनों काम करते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि आपका बच्चा कुछ पढ़ना लिखना या ऐसा कुछ सीख जानता नहीं है तो वो उल्टी सीधी लाइनें ही बनाएगा। सेम टू सेम आपको भी वैसा ही करना है, यानी कि आपको भी वही हरकतें करनी है जो कि बच्चे करते हैं, जिससे कि बच्चे को ये ना लगे कि उससे कुछ ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है। बच्चा शुरुआत किस तरह से करता है और क्या करेगा, चलिए आइए हम अपनी क्लासरूम में चलकर देखते हैं। स्वागत है दोस्तों आपका मेरे क्लासरूम में। अब आपका बच्चा क्योंकि पेंसिल पकड़ना या कलर्स पकड़ना सीख गया है तो आपको भी उसके साथ ही कुछ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और ऑब्वियसली वैसे ही करनी पड़ेगी जैसे कि बच्चे करते हैं। तो आप भी एक पेंसिल या पेंसिल कलर या क्रेयॉन जो भी आपने अपने बच्चे को दिया है वो पकड़ लीजिए और जस्ट वैसे ही करिए जैसे कि बच्चे करते हैं, यानी कि अपनी कॉपी पर बच्चे की तरह ही आड़ी तिरछी लाइनें लगाइए, ऐसे ऐसे घुमाइए या कुछ भी करिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या बना रहे हैं या क्या नहीं बना रहे हैं, क्योंकि बच्चा अभी कर पाएगा तो कुछ ऐसा ही कर पाएगा। लेकिन इसका फ़ायदा ये होता है दोस्तों कि बच्चे की ग्रिप बन जाती है और जब बच्चा ठीक से ग्रिप बना लेगा तो वो काम करना भी सीख जाएगा। तो सबसे पहले क्लास में हम आज हम यही सीख रहे हैं कि बच्चे को शुरुआत कैसे करानी है। हमें उसको सीधा स्कॉलर नहीं बनाना है, बल्कि बच्चों को बच्चे की तरह ही शुरुआत करवानी है। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी और इसके आगे हमें बच्चों को स्टेप बाय स्टेप क्या सिखाना है और कैसे सिखाना है, इसके लिए बने रहें मेरे चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।